दोस्तों, आज मैं आपको भारत के एक ऐसे मंदिर के बारे में बताने जा रही हूँ जो अपने आप में अनोखा है। इस मंदिर परिसर में कदम रखते ही आपको असंख्य चूहे इधर-उधर दौड़ते भागते नजर आ जाएंगे। यह भारत का ही नहीं बल्कि विश्व का एकमात्र मंदिर है जहां इतनी बड़ी तादाद में चूहे पाए जाते हैं। इस कारण इस मंदिर को चूहों का मंदिर या चूहों वाली माता का मंदिर भी कहा जाता है। ये मंदिर rajasthan के deshnok में स्थित karni mata ka mandir है, जहां पर पच्चीस हजार से भी ज्यादा चूहे रहते हैं। माना जाता है कि ये चूहे नहीं बल्कि देपावत चारण हैं, मां करणी की बहन और उनके पति देपोजीत चारण के बेटे। करणी माता इन चारों लड़कों को अपने बच्चों की तरह प्यार करती थी। बाद में इन्हीं के वंशज देपावत चारण के नाम से जाने गए। देपावत यानी देपा के बेटे। चारों करणी माता के साथ ही रहा करते थे। करणी माता के जाने के बाद ये लोग उनके मंदिर के पुजारी बन गए। deshnok में जहां karni mata ka mandir है, वहां आज भी देपावत चारण के चार मोहल्ले बसे हुए हैं। ये मान्यता है कि देपावत करणी माता के परिवार के सदस्य हैं, इसलिए उन्हें स्वर्ग और नरक के चक्कर से मुक्ति मिल चुकी है। अगर कोई देपावत चारण मरता है तो वो करणी माता के मंदिर में चूहा बनकर पैदा होता है। इन चूहों को स्थानीय भाषा में kaba कहा जाता है। करणी माता को साक्षात माँ जगदम्बा का अवतार माना जाता है। आदिशक्ति माँ करणी का जन्म चारण वंश में हुआ था, लेकिन वो bikaner और jodhpur दो दो राजपूतानी राजघरानों की कुलदेवी बनी। कैसे मां करणी के चमत्कार ने bikaner को हर मुसीबत से बचाया और क्या है मां करणी की असल कहानी, चलिए जानते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए ताकि अपकमिंग videos के अपडेट आपको मिलते रहें। ये कहानी शुरू होती है आज से करीब 600 वर्ष पहले। राव जोधा अपने 700 घुड़सवारों को लेकर चित्तौड़ के किले से भाग रहे थे। जगह-जगह उनकी मुठभेड़ चित्तौड़ की सेना से हुई। लड़ते लड़ते जब वो मारवाड़ की राजधानी मंडोर पहुंचे तो उनके पास सिर्फ 6 घुड़सवार बचे थे। संकट के इस समय में उन्हें याद आई जांगल प्रदेश की। जांगल प्रदेश जिसे जांगलू भी कहते हैं, ये पश्चिमी rajasthan का वो हिस्सा था जिसे हम लोग bikaner, चूरू, हनुमानगढ़ और गंगानगर के नाम से जानते हैं। राव जोधा की मुलाकात यहाँ उन्हें उसी महिला से हुई जिसने उनके पिता राव हिडमल को राजा बनाया था। इस महिला का नाम था रिदुबाई, जिसे आज दुनिया मां करणी के रूप में पूजती है। ये बात वर्ष तेरह सौ सत्तासी की है, जब मारवाड़ के स्वाप गांव में मेहाजी चारण के घर छठी बेटी का जन्म हुआ। मेहा जी को इंतजार तो बेटे का था, लेकिन बेटी हो गई। मेहा जी ने अपनी छठी बेटी का नाम रखा था रिधुबाई। उन्होंने जन कल्याण के लिए कई चमत्कार भी किए, जिसके कारण लोग उन्हें करणी माता बुलाने लगे। करणी यानी चमत्कारी। करणी की शादी उन्हीं के गांव के देपोजी चारण से करवा दी गई, लेकिन उन्होंने ये साफ कर दिया कि उन्हें शादी में कोई दिलचस्पी नहीं है।
करणी ने अपनी छोटी बहन गुलाब की शादी दीपोजीत से करवा दी और खुद को गृहस्थ जीवन से अलग कर लिया। अब आगे हुआ ये कि उस समय rajasthan में भयानक अकाल पड़ा। उस अकाल के दौरान दीपोजीत अपने पालतू जानवरों को चराने के लिए मारवाड़ छोड़कर जंगल की तरफ चले गए। मां करणी भी उनके साथ थी। ये जानकर जांगल प्रदेश के राजा राव कांजी कुछ सैनिकों के साथ वहां आ धमके और जानवरों को पानी पीने से रोक दिया। कहते हैं कि कांजी के छोटे भाई राव रिडमल को जब इसका पता चला तो उन्होंने करणी और दीपो जी के पास जाकर उन्हें बेड़ में जकड़ कर रहने के लिए कहा। ये वही राव हिडमल थे जो राव जोधा के पिता थे। ये रिडमल और करणी की पहली मुलाकात थी और यहीं से रिडमल की किस्मत चमकती है। हुआ यूं कि कांजी करणी से चिढ़ गया था। उसने मौके पर आकर करणी को राज्य छोड़कर निकल जाने को कहा तो करणी ने ये शर्त रखी कि उनकी पूजा की पेटी उठाकर कोई बैलगाड़ी पर रख दे तो वो चली जाएगी। कांजी ने सारा जोर लगा दिया लेकिन वो पेटी नहीं हिला सके। इस पर गुस्साए कांजी ने करणी माता को भला बुरा कहा। करणी माता ने उन्हें चेताते हुए एक लकीर खींच दी और कहा, अगर वो इसे पार करेगा तो मारा जाएगा। कांजी ने उनकी चेतावनी को दरकिनार करके उस रेखा को जब पार किया तब वो हाथों हाथ मारा गया। ये देखकर हर कोई दंग रह गया। कहते हैं कि मां करणी ने कांजी के छोटे भाई राव रिडमल को राजा बना दिया और रिडमल मां करणी की पूजा करने लगा। लेकिन रिडमल की मौत के बाद चित्तौड़ के षड्यंत्रकारियों ने उनके बेटे राव जोधा को मरवाने की कोशिश की। राव जोधा को राजा बनने के लिए जरूरत थी उन्हीं मां करणी की जिन्होंने उनके पिता को राजा बनाया था। मां करणी ने जोधा को निराश नहीं किया बल्कि उसे शरण दी। मां करणी की कृपा से जोधा ने आसपास के इलाकों को फतेह कर लिया। जोधा ने चिड़ियाटुक पहाड़ी पर एक शानदार किला बनवाया जिसे आज मेहरानगढ़ दुर्ग के नाम से लोग जानते हैं। राव जोधा ने jodhpur शहर को मां करणी की कृपा से ही बसाया था। आज भी मां करणी को जांगाल प्रदेश के हर घर में पूजा जाता है। bikaner राजघराने से निकलने वाले राजाओं ने जहां-जहां अपने ठिकाने बनाए वहां-वहां आपको मां करणी का मंदिर जरूर मिलेगा। लेकिन bikaner और jodhpur तो दो अलग-अलग रियासतें हैं, फिर bikaner को बसाने में मां करणी का क्या योगदान रहा होगा, चलिए इसके बारे में भी जानते हैं। कहते हैं कि राव जोधा की कड़वी बातों से नाराज होकर उनके छोटे बेटे बीका ने मेहरानगढ़ छोड़ दिया। निकलते वक्त उनने अपने पिता से कहा कि वो खुद अपना राज्य स्थापित करके दिखाएंगे। साल था 1465 जब बीका jodhpur से निकला। तब उनके पास 100 घुड़सवारों और 500 पैदल की एक छोटी सी सेना थी और साथ थे उनके चाचा रावत कांधल। बीका जानता था कि अगर उन्हें नया राज्य चाहिए तो मां करणी की शरण में जाना ही होगा, क्योंकि मां करणी ने ही उनके पिता और दादा को राजा बनाया था। कहते हैं कि मां करणी की सलाह पर ही राव बीका ने जांगलों के छोटे-छोटे गांव और राज्य पर कब्जा करना शुरू किया। गोधारा जाटों की मदद से वो कुछ ही सालों में 2500 गांव का मालिक बन गया और उसने अपना एक अलग राज्य bikaner स्थापित किया।
साल चौदह सौ अट्ठावन में bikaner के किले की नींव रखी गई, जिसके लिए मां करणी को deshnok से bikaner खास तौर पर बुलाया गया था। इस तरह से rajasthan में दो बड़े राजघरानों को स्थापित करने में मां करणी की अहम भूमिका रही है। अपने जीवन के 115 वर्षों तक मां करणी ने चमत्कार करके गरीबों के दुख दूर किए और उनका उद्धार का कार्य किया। आज माता के हजारों भक्त हैं जो उन्हें बहुत ही श्रद्धा से पूजते हैं। deshnok में उनका भव्य मंदिर बना हुआ है। इस मंदिर की वास्तुकला देखने योग्य है। मंदिर की संरचना में राजपूताना और मुगलाई शैली की झलक देखने को मिलती है। मंदिर का निर्माण बलुआ पत्थर से किया गया है। यहाँ कई द्वार, गलियारे और सुंदर नक्काशी की हुई दीवारें हैं। मंदिर के मुख्य द्वार पर संगमरमर की नक्काशी की गई है। हाथ में त्रिशूल पकड़ी हुई देवी की प्रतिमा गर्भगृह में स्थापित है। यहाँ चांदी की किवाड़, सोने का छत्र और चूहे के भोग के लिए रखी चांदी की बड़ी परात आकर्षण के केंद्र है। माँ करणी के इसी मंदिर में सफेद चूहा अगर किसी को दिख जाए तो समझो कि उसकी किस्मत खुल गई। कहते हैं कि इस मंदिर में सात सफेद काबे हैं। दोस्तों, आपने माँ तनोट की कहानी तो सुनी होगी। 1965 की जंग में जिनके मंदिर पर 3000 बम गिरे थे, मगर एक भी नहीं फटा। ये माँ तनोट, जिनका एक नाम माँ आवड़ भी है, वो करणी माता की आराध्य देवी थी। माँ करणी 600 साल पुरानी जिस गुफा में माँ आवड़ की आराधना करती थी, उसी गुफा में ही दिव्य ज्योति में लीन हुई थी। सदियों से माँ करणी की कृपा भी bikaner पर बनी रही है। ये माँ का चमत्कार ही तो है कि इतना प्रसाद खाने के बाद भी ये चूहे कभी मोटे नहीं होते। इनका झूठा खाने से कभी किसी को बीमारी नहीं होती और ये चूहे कभी भी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते और ना ही मंदिर छोड़कर कहीं जाते। bikaner के इतिहास में ये बात साफ-साफ लिखी गई है कि जब महाराजा गंगा सिंह को अंग्रेजों ने शेर के पिंजरे में बंद कर दिया था तो खुद माँ करणी ने उनके शरीर में प्रवेश किया और एक ही बार में शेर को ढेर कर दिया। उस वक्त माँ करणी के चूड़ियों के खनक से पूरा दरबार गूंज उठा था। माँ करणी के ऐसे ही हजारों चमत्कार है जिसे न जाने कितने लोगों ने देखा है, सुना है, महसूस किया है और पूजा भी है। अगर आप भी उनमें से एक हैं तो नीचे comment बॉक्स में comment करके हमें ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। धन्यवाद।